अगर आपको भी एक्सपेरिमेंट वीडियोस देखना पसंद है तो आपने क्रेजी अक्सवाइजेट का नाम कही ना कहीं जरूर सुना होगा या फिर आपने क्रेजी अक्सवाइजेट की वीडियोस यूटूब पर जरूर देखी होगी दोस्तो क्रेजी अक्सवाइजेट भारत के बिकेस्ट यूटूब चैनल में से एक हैं क्रेजी अक्सवाइजेट की एक्सपेरिमेंट वीडियो काफी मज़दार होती है और लोगों को भूत ही ज़दा पसंद भी आती है दोस्तो इसी के साथ अमित शर्मा ने अपनी हाड वर्क और अपने काइंडली बिहेवियर यकानल लोगों के मन में एक अलग जगह बना ली है इनकी वीडियो यूटूब पर आते ही वाइरल हो जाती है मिलियन्स के अंदर व्यू जा जाते हैं तो चलिए दोस्तो आज किस वीडियो में हम जानते हैं अमित शर्मा है क्रेजी अक्सवाई जेड की बाइग्रोफी और लाइव स्टाल के बारे में इसी के साथ दोस्तो अगर आपका भी फैडियो यूटूबर क्रेजी अक्सवाई जेड है तो इस वीडियो को एक लाइक करके चनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और अमित भाई के लिए दो लाइन कमेंट के अंदर जरूर लिख देना तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो क्रेजी अक्सवाई जेड का वास्तिव की नाम अमित शर्मा है अमित शर्मा का जनम 11 सितंबर 2000 को राजस्तान के अलवर जीले के बानसूर कस्वे में हुआ था इसी के साथ इनकी प्रारम्लिक शिक्षा इस्तानी स्कूल से हुई है पड़ाई में तेज होने करने स्कूली बच्चे इनको साइन्टिस्ट बुलाते थे दोस्तो क्या आपको पता है कि अमित के माता भी ता दोनों टीचर है अलवर से दस्वी करने के बाद आयाईटी के तैयारी करने के लिए मकसद से अमित शर्मा कोटा आ गए थे इसी के साथ कोटा में कोचिंग करने के बाद अमित शर्मा का आयाईटी रूडकी से मेटरलोजी और मैटेरियल्स में इंजिनियरिंग के लिए चैन भी हुआ लेकिन दोस्तों IIT रूर्की से बिटेक करने के दोरानी अमिद शर्मा को यूटूबर बनने के एक जिग्यासा उठी मतलब आप मान सकते हो कि IIT के दोरानी अमिद शर्मा ने ठान लिया था कि वो एक यूटूबर बनना चाते हैं यूटूब के अंदरी अपना करियर बनाना चाते हैं लेकिन इसकी एक वज़े ये भी थी कि IIT में फ्री इंटरनेट की सुईदा थी तब ही अमिद शर्मा ने उस फ्री वाइफाई इंटरनेट सुईदा का फाइदा उठाते हुए अमिद ने IIT की पढ़ाई की दोरानी अपना एक यूटूब चैनल बना लिया था दोस्तो हम मान सकते हैं कि इनका यूटूबर बनने का सपना इनकी IIT कोलेज के दोरान ही शुरू हो गया था दोस्तो अब हम जाते हैं क्रेजी अक्सवाई जेड के इतनी बड़ी सफल होने के पीछे की कहानी क्या है दोस्तो अमित शर्मा ने सबसे पहले अपने यूटूब चैनल का नाम टोप एंड मोस्त रखा था उस पर पहला वीडियोज भारत के दस सबसे अमीर बिखारियों पर बनाया गया था ऐसे में अमित ने दूसरे चैनल के कोपी राइट वीडियोज भी डालना शुरू कर दिये थे लेकिन दोस्तो उनकी यह ट्रिक काम कर गई और चैनल चल पड़ा और अमित शर्मा ने अपने यूटूब चैनल से पहली कमाई लगबग एक लाग तीस हजार उपे की थी लेकिन दोस्तो अमित शर्मा के यतने बड़ी यूटूबर बनने ही कहानी असान नहीं है उन्होंने खुद एक इंटर्वी के अंदर बताया था कि उन्होंने 80 से बे ज़्यादा यूटूब चैनल बनाए हैं लेकिन दोस्तो इन यूटूब चैनल से अमित शर्मा ने थोड़ी बहुत रकम जमा कर ली थी इसके साथ जो पैसे इन्होंने अपने यूटूब चैनल से कमाये थे उन्होंने इस पैसे से एक कैमरा और माइक ले आये और एक नए सीरी से ओरिजिनल वीडियो बनाने शुरू कर दिये लेकिन दोस्तों शुरूआत के अंदर अमित शर्मा को सबसे दिक्कत थी कैमरा फेस करने की अमित कैमरे में देखकर ठीक बोल भी नहीं पा रहे थे इसी के साथ आपको यह जानकर बहुत हैरानी होगी कि अमित शर्मा के पहली वीडियो इस खुद अमित शर्मा कोई पसंद नहीं आई थी ऐसे में एडिट के समय उन्होंने अपनी आवास को ही म्यूट कर दिया था लेकिन फिर अमित शर्मा ने कुछ हट के सोचा उन्हें सोचा कि मैं अपने यूटूब चैनल पर सो वीडियो अपलोड करूँगा फिर वीडियो चाहि कैसे भी बने बस मुझे सो वीडियो यूटूब पर अपलोड करनी है शुरुआत के अंदर यूज सो से दोसों के बराबर आते थे लेकिन फिर भी अमित शर्मा ने लगातार यूटूब पर वीडियो टे अपलोड करना शुरू कर दी लेकि दोस्तों कि आपको पता है कि आज जो क्रेजी अक्सवाइड नाम चे चैनल है वो स्टार्ट के अंदर ब्लेड अक्सवाइड जेड के नाम से हुआ करता था दोस्तों क्रेजी अक्सवाइड इस चैनल को 10 सब्सक्राइबर 2017 को बनाया गया था और प्रेजेंट टाइम पर इस पर लगभग 30 मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर मोजूद है इसी के साथ अमित शर्मा के कई और यूटूब चैनल भी मोजूद है जिनके अंदर एक है दे इंडियन अन्बोक्सर जिस पर 4 मिलियन सब्सक्राइबर मोजूद है और इस चैनल को 23 जुलाई 2016 को बनाया गया था दोस्तों इस पर अमित शर्मा अन्बोक्सिंग से लिडिट वीडियोज अप्लोड करते हैं जिसके अंदर कई सारी खिलोनेज और कई सारी उलेक्रोनिक्स आइटम्स होते हैं इसी के साथ इनका एक और चैनल है जिसका नाम अमित अक्सवाई जेड है दोस्तों इस चैनल को अमित शर्मा ने 5 जुलाई 2019 को बनाया था लेकिन दोस्तों इनके इस चैनल पर लगबग 10 महीने से कोई भी वीडियोज अप्लोड नहीं हुई है इस पर लेटेस्ट वीडियो 10 महीने पहले अप्लोड की गई थी इसके साथ दोस्तों अमित शर्मा का एक इंस्ताग्राम चैनल भी है जिसका नाम अमित डोड वाई टी है जिस पर 2.1 मिलियन फॉलोवर्स मोजूद है दोस्तों अमित शर्मा को 18 लाग रुपे सलना पेकेस का जोग ओफर भी हुआ था लेकिन उन्होंने इसको ठुकार दिया और यूटूब पर ही करियर बनाने की सोची 18 लाग ओफर ठुकराया तब अमित शर्मा यूटूब से करीबन 40,000 रुपे महिना कमाने लगे थे फिर भी यूटूबर ही बनना चाहते थे अमित शर्मा नेटवर्थ है दोस्तो वैसे तो एक यूटूबर कई जगे से पैसे अरन कर सकता है खासकर यूटूब एडिसेंस के साथ साथ कई सारे और चीज़े स्पोंसर करके भी इसके साथ दोस्तो गूगल एडसेंस के अलावा यूटूबर्स स्पोंसर करके भी काफी अच्छा मोटा पैसा कमाते हैं लेकिन दोस्तो एक्सपेरिमेंट वीडियो काफी एक्सपेंसिव होती है उनके अंदर काफी जादा खर्चा आता है लेकिन दोस्तो फिर भी अमिद शर्मा महीने के लगबग 30-40 लाक रुबे अरांसे यूटूब से कमा लेते हैं अमिद शर्मा कार कलेक्शन दोस्तो वैसे तो अमिद शर्मा के पास कई सारी कारिय मोजूद है उन्होंने अपने कई कारों को तो एक्सपेरिमेंट विडियो से के अंदर टोड डाला है लेकिन, दोस्तों, उनकी कार कलेक्शन के अंदर टाटा हेरियर और मर्सेटीज भी मोजूद है इसे के साथ उनके पास और भी लगजरी कारिय मोजूद है जो आप उनकी वीडियोस के अंदर अक्सत देखा भी होगा दोस्तो अमित शर्मा से हमें एक ही सीख मिलती है कि हमने जो सपना देखा है अगर हमें उसे पूरा करना है तो उसके पीछे पागलों की तरह मैनेट करनी पड़ेगी उसे पाने के लिए हमें बहुत सारा हाड़ वर करना पड़ेगा तब ही जाकर हम उस चीज़ को हासिल कर पाएंगे इसे के साथ दोस्तो कॉमेंट के अंदर बताना कि आपका ड्रीम क्या है आप उनी लाइफ के अंदर क्या बनना चाते हो और आपकी लाइफ का मकसद या फिर आपकी लाइफ का गोल क्या है हमें कॉमेंट के अंदर जरूर बताना अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लेगा तो इस वीडियो को मातर एक लाइक करके इस चैनल को सब्स्क्राइब जरूर का लेना ताकि ऐसे और बाईग्रोफी वीडियोज आपको मिलते रहे मिलते हैं एक्स वीडियो के अंदर सब तक थेंग्यू सो मच जाहिंद जाए भारत